जैश्यराम्मित्रों, डिक्टेशन स्टार्ट आवेदकों ने सम्विधान, 1950 के अनुच्छेद 227 के साथ पठित सिविल प्रकिरिया सहिता की धारा 115 के अधीन यह आवेदन फाइल करके विद्वान मुनसीफ संख्यादो कामरूप कौमा राजगर द्वारा 1995 के हक वाद संख्या 32 में फाइल 1995 के प्रकिर्ण मामला संख्या 432 में तारीक 12 मार्च, 1995 को पारित आदेश तथा विद्वान मुनसीफ संख्या दो कौमा कामरूप महानगर कौमा राजगर द्वारा 1995 के हक वाद संख्या पेतनीस में तारीक 13 मार्च, 1995 को पारित पारिनामिक आदेश की तथा विद्वान दो कौमा विधि मानिता को आक्षेपित किया है विराम। उपरियुक्त आदेशो द्वारा आवेदकों उबलिक वादियों के वादपत्र को सिविल परकिरिया सहीता के आदेश साथ कौमा नियम ग्यार कोश्टक गह कोश्टक के उपबंधों के अधीन खारिज किया गया है विराम पेराचिंज इस ने आले को यह प्रतीत होता है की प्रतिर्थियों के विद्वान काउंसेल ने यह ठीक ही दलील दी है की वादपत्र की खारिजी किसी डिक्री के बराबर है विराम इस संबंद में यह नयाले सिविल प्रक्रिया सहीता की धारादो में यथा उपबंधित डिक्री की परिभासा का निर्देश कर सकता है जिसके द्वारा डिक्री में वादपत्र की खारिजी सम्मिलित है विराम अतह जब एक बार विद्वान विचारण नयाले ने वादपत्र की खारिजी का निर्देश किया है तो यह आवेदकों ओबलिक वादियों द्वारा वाद में किये गए दावे के संबंद में उनके विरुद्ध डिक्री पारित किये जाने के बराबर है जिसके लिए आवेदक अपने विवाद के प्रतितोस के लिये माध्यस्थम द्वारा समुचित नयाले में समा वेदन करने से विवर्जित होंगे विराम इस नयाले का यह सू विचारित मत है की वाद पत्र की खारिजी पो देखते हुए वाद में के विवाद के बारे में पुनह यह निर्देश करने से की मामला माध्यस्थम द्वारा वी निश्चित किया जाएगा कॉमा आवेदकों को कोई भाइदा नहीं पहुचेगा क्योंकि डिक्री जो वाद पत्र की खारिजी के अनुसरण में है कॉमा आवेदकों के लिए सतत रूप से पस्चात वर्ती कारेवाहियां संस्तित करने या ओबलिक और फाइल करने के लिए विधिक बाधा स्रिजित करेगी जिसमें ऐसा माद्यस्तम भी सम्मिलित है और इस बारे में सूस्थापित सिद्धान्त है कि किसी कानून के विरुद्ध कोई विबंदन नहीं हो सकता विराम उपरियुक्त को द्रिष्टी गत करते हुए इस नयाले का यह मत है की विद्वान विचारण नहीं ले ने आक्षे पित आदेश पारित करने में अधिकारिता संबंदी त्रूटी की है जिससे आवेदक के साथ अन्याय हुआ है विराम माद्यस्थम खंड की विद्द्यमानता कॉमा यदि यह विद्यमान्य है कॉमा केवल माद्यस्थम और सुलह अधिनियम कॉमा उन्निस सो च्यानवे की धारा आठ के अधिन कोई आदेश माद्यस्थम को विवाद निर्दिष्ट करके किया जा शक्ता है विराम प्रत्यर्थी के विद्वान काउंसेल प्रवर्त विधी का ऐसा कोई उपबंद दर्साने में असमर्थ रहे हैं जो किसी व्यक्ती को कोई सिविल वाद इस कारण से संस्तित करने में विवर्जित करें कि पक्सकारों के बीच करार में माद्यस्तम खंड विद्यमान है विराम स्टोप धन्यवाद